हम प्राइमरी सोर्सेज ऑफ इंफॉर्मेशन और Secondary Sources of Information का एक कंपैरिजन आपके सामने रखेंगे, जिससे आपको इन दोनों के डिफरेंसेस का अंदाज़ा हो सके और इसके ज़रिए से आप ये भी फ़ैसला कर पाएंगे कि किस वक्त कौन से सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन को इस्तेमाल करना मुनासिब होता है। Literature Review के दौरान आप जो डॉक्यूमेंट्स इकट्ठे करते हैं वो अपनी नौइयत में या प्राइमरी सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन कहलाएंगे या Secondary सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन कहलाएंगे। और आपको प्रेफरेबली अगर प्राइमरी सोर्सेज ऑफ इंफॉर्मेशन तक एक्सेस हो तो उनको इस्तेमाल करना चाहिए, लेकिन इसका फ़ैसला करने के लिए कि primary source of information secondary source से क्यों बेहतर होते हैं या क्यों फ़र्क होते हैं, ये देखने के लिए हम पांच चीज़ों को यार्ड स्टिक के तौर पे इस्तेमाल करते हैं। उनमें इंफॉर्मेशन का या उस सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन का ओरिजिन, उसकी ऑथेंटिसिटी, उसका पर्पस, उसके एविडेंस और टाइप ऑफ इंफॉर्मेशन जो दी गई है। ये पांच चीज़ें हम बुनियाद बना के कंपेयर करते हैं कि प्राइमरी सोर्स में और Secondary Sources में क्या फ़र्क होगा। जैसे हमने कहा, देखिए ओरिजिन के लिहाज से अगर आप देखें तो प्राइमरी सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन जो है उनके अंदर जो दी गई इंफॉर्मेशन है या दिए गए फैक्ट्स हैं वो डायरेक्ट उस सोर्स से आ रहे होते हैं जो उसको बनाने वाला सोर्स है, जिसने वो डॉक्यूमेंट या वो इंफॉर्मेशन जनरेट की, उसको जनरेट करने वाला असल सोर्स वही था, अथॉरिटी वही थी जहाँ से वो इंफॉर्मेशन आनी थी। दोबारा से अगर मैं मिसाल उसकी रखूँ आइन पाकिस्तान की, तो देखिए आइन को बनाने वाला वो इदारा है जो उसको बनाने का मजाज था, जो ऑथोराइज्ड है वो काम करने के लिए। तो पार्लियामेंट ऑफ पाकिस्तान ऑथोराइज्ड है कि वो मुल्क का आइन बनाएगी। उसने किसी की दी हुई इंफॉर्मेशन की वजाहत नहीं की, खुद से उस इंफॉर्मेशन को जनरेट किया क्योंकि वो उसको करने की अथॉरिटी है। अब इसके मुकाबले में जितने भी Secondary Sources of Information है उनमें ओरिजिन ऑफ इंफॉर्मेशन जो है वो उसका उसकी अथॉरिटी से नहीं आ रहा होता जिसने इंफॉर्मेशन देनी है, वो उस डॉक्यूमेंट से स्टार्ट होता है, उस डॉक्यूमेंट से ओरिजिनेट करता है जिसकी इंटरप्रिटेशन के लिए उसको बनाया गया।
मसलन हमने आईन पाकिस्तान में ख़वातीन के हकूक़ पे एक किताब लिखी या कोई आर्टिकल लिखा किसी ने, तो वो जो बातें उसमें लिखेगा वो बुनियादी तौर पे उसकी अपनी बातें नहीं हैं, वो उस प्राइमरी सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन आईन पाकिस्तान में दिए गए ख़वातीन के हकूक़ को वो कंपाइल करेगा और उसका एक एनालिसिस आपके सामने प्रेजेंट करेगा। तो लिहाजा लिखने वाला ख़ुद अथॉरिटी नहीं है इंफॉर्मेशन की, वो किसी सोर्स से, प्राइमरी सोर्स से ली हुई इंफॉर्मेशन की वजाहत करने वाला है, उसको एनालाइज करने वाला है, उसको सिंथेसाइज करने वाला हो सकता है। तो सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन जो है, ओरिजिन ऑफ इंफॉर्मेशन जो है, वो दोनों में देखिए कि एक तरफ इंफॉर्मेशन डायरेक्ट उस सोर्स से आती है जो उसको बनाने के लिए ऑथराइज्ड है, और दूसरी तरफ इंफॉर्मेशन उस ऑथराइज्ड सोर्स से आई हुई इंफॉर्मेशन की वजाहत है। तो ये दोनों में ओरिजिन के लिहाज से फ़र्क हो गया। इसी तरह देखिए ऑथेंटिसिटी, बड़ी ऑब्वियस सी बात है कि वो मटेरियल जो उस ज़रिए से मुझ तक आए डायरेक्ट, जो ज़रिया उसको लिखने का, बनाने का, देने का मजाज था, तो वो ज़्यादा क्रेडिबल है, ऑथेंटिक है, बनस्बत इसके कि वो किसी और के ज़रिए से मुझ तक पहुँचे। यानी उसको, उस इंफॉर्मेशन को बनाने वाली अथॉरिटी कोई और थी और मुझे बताने वाले कोई और है, तो वो असल में दरमियान में उस सोर्स से आई हुई इंफॉर्मेशन की वजाहत अपनी राय में, अपने एनालिसिस में करते हैं। सो Secondary Source में बायस होने का इम्कान ज़्यादा है, उसमें असल इंफॉर्मेशन से हट के आपकी राय की मुदाखलत भी शामिल हो जाती है। तो लिहाजा जो Secondary Source से इंफॉर्मेशन आती है वो इस लिहाज से उसकी ऑथेंटिसिटी क्वेश्चनेबल हो सकती है कि जिसने वजाहत की उसने वजाहत करते वक्त अपनी ज़ाती राय को भी उसके अंदर शामिल करके उसकी वजाहत की या अपनी ज़ाती अंडरस्टैंडिंग को भी उसमें शामिल किया। यही वजह है कि इंटरप्रिटेशंस इंडिविजुअल्स के बदलने से बदल जाती हैं। जो लिख रहा होता है, हर लिखने वाला एक ही बात की तशरीह मुख्तलिफ़ तरीक़ों से कर रहा होता है। तो लिहाजा अगर इस क्राइटेरिया पे भी देखा जाए तो ऑथेंटिक होने के लिहाज से वो इंफॉर्मेशन ज़्यादा ऑथेंटिक होती है जो डायरेक्ट उस सोर्स से मुझे मिले, वो जो सोर्स उसको देने का मजाज है, जिसको इख्तियार है। तो इस क्राइटेरियन पे भी प्राइमरी सोर्सेज ज़्यादा ऑथेंटिक होंगे बनस्बत Secondary Sources of Information के। एलिमेंट ऑफ बायस जो है वो नहीं होता में प्राइमरी सोर्सेज में। अब मकसद के लिहाज से देखिए।
Primary sources information को उस शक्ल में रिकॉर्ड करते हैं जिस शक्ल में वो हो रही होती है, यानी उसके अंदर उनकी अपनी राय का, कॉन्टेक्स्ट का, इन चीज़ों का दखल नहीं होता। जो चीज़ जैसे है एग्जिस्ट करती है वैसे रिकॉर्ड कर ली जाती है। मिसाल के तौर पे आप स्कूल्स का डाटा लेते हैं और आपका स्कूल्स में कितने टीचर्स हैं, कितने स्टूडेंट्स हैं, आप ये डाटा कलेक्ट करते हैं, कोई ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स करता है या कोई एजुकेशन डिपार्टमेंट करता है, तो इसमें डायरेक्ट वहाँ पे मौजूद लोगों की तादाद, टीचर्स की, असातिज़ा की, कमरों की तादाद का डाटा, तो इसमें कोई बायसनेस नहीं है, ये एक फैक्चुअल चीज़ है जो जैसे है वैसे रिकॉर्ड कर ली गई। जबकि Secondary Source के तौर पे जब आप लेते हैं पर्पस के लिहाज से, तो उसका मकसद ही कॉन्टेक्चुअल एनालिसिस होता है। स्कूलों में कमरों की तादाद, टीचर्स की तादाद, बच्चों की तादाद आ गई, अब स्टूडेंट टीचर रेशो मुनासिब है कि नहीं है, इसके बारे में जो भी कोई बात करेगा तो वो अपनी राय से, अपनी अंडरस्टैंडिंग से करेगा कि कितने स्टूडेंट्स के अगेंस्ट कितने टीचर होने चाहिए या एक टीचर के अगेंस्ट कितने स्टूडेंट होने चाहिए। तो ये उसकी इंटरप्रिटेशन ऑफ इंफॉर्मेशन है। इंटरप्रिटेशन हमेशा कॉन्टेक्चुअल होती है, किसी एनवायरनमेंट में की जाती है, लिहाजा उसके अंदर ऑथेंटिसिटी या उसके अंदर पर्पस को अगर मैं ले लूँ तो वो बिल्कुल इंटायरली डिफरेंट पर्पस है उसका, वो होती ही इंटरप्रिटेशन किसी कॉन्टेक्स्ट में है। कॉन्टेक्स्ट बदल जाएगा तो हो सकता है इंटरप्रिटेशन भी बदल जाती है। सो बाय पर्पस दोनों इंफॉर्मेशन एक दूसरे से फ़र्क है। एक डायरेक्ट डाटा रिकॉर्ड करती है जो जैसे एग्जिस्ट कर रहा होता है, दूसरी किसी कॉन्टेक्स्ट में उसी डाटे को इंटरप्रेट कर रही होती है। इसी तरह अगर आप एविडेंस की क्वालिटी पे बात करें तो एविडेंस के तौर पे जो प्राइमरी इंफॉर्मेशन मेरे पास आती है वो ज़्यादा यूजेबल है इन टर्म्स ऑफ रिसर्च और पर्पस या रिसर्च को बेहतर बनाने के लिए। जबकि जो इन्फॉर्मेशन किसी और ज़रिए से आती है तो मेरा एक चैलेंज और ऐड हो जाता है कि पहले मैं उस एविडेंस को ऑथेंटिकेट करूं। पहली सूरत में एविडेंस डायरेक्ट है तो उसको ऑथेंटिकेट करने की मुझे ज़रूरत नहीं है प्राइमरी सोर्स के, जब मैं वो है मेरे पास। लेकिन जब Secondary Source से इंफॉर्मेशन लेता हूँ तो पहले मुझे ऑथेंटिकेट करना पड़ता है कि यार ये बातें हैं भी ठीक या नहीं, ये एविडेंस जो है ये अपने तौर पे दुरुस्त भी है या नहीं। तो ये मेरा एक चैलेंज ऐड हो जाता है, उसको इस्तेमाल करने से पहले उसको इस तरीके से देखना पड़ता है। अब अगर आप इसको टाइप ऑफ इंफॉर्मेशन के लिहाज से देखें तो प्राइमरी सोर्स आपको रॉ डाटा प्रोवाइड करेगा किसी भी इवेंट के मुख्तलिफ़ पहलुओं के बारे में। यहाँ इवेंट से मेरी मुराद, जैसे मैंने पहले कहा, फ़र्ज़ कर लें स्कूल है, तो मैं स्कूल्स के बारे में डाटा लेता हूँ, वहाँ कमरे कितने हैं, स्टूडेंट कितने पढ़ते हैं, टीचर कितने आते हैं, स्टाफ कितना है, लर्निंग मटेरियल कौन से हैं, तो मैं उसको वहाँ उस सेंस में ले लेता हूँ। तो वो मेरे पास डायरेक्ट इंफॉर्मेशन है जो न्यूमेरिकल फॉर्म में हार्ड कोर एम्पिरिकल एविडेंस आता है। जबकि सेकेंडरी सोर्स की बात करूँ तो मेरे पास वो एक ब्रॉडर ओवरव्यू देता है जो कॉन्टेक्स्ट बाउंड होता है। तो टाइप ऑफ इंफॉर्मेशन, फिर वही बात कॉन्टेक्चुअल आ गई है। अब अब वो अपनी असल शक्ल में हो सकता है ना भी हो, कॉन्टेक्स्ट में दुरुस्त हो, अदरवाइज़ वो किसी और मीनिंग में हो। सो आप इन सारी बातों को अगर ज़हन में रखें जिन पे हमने इनको कंपेयर किया, तो आप देखते हैं कि जो प्राइमरी सोर्सेज ऑफ इंफॉर्मेशन है वो इंफॉर्मेशन अपने तमाम क्राइटेरियंस पे सेकेंडरी इंफॉर्मेशन से प्रेफरेबल है, लेकिन एक्सेस टू प्राइमरी इंफॉर्मेशन हमेशा हमें इतनी आसानी से मिलती नहीं है। तो लिहाजा हमें फोर्सफुली भी एट टाइम ज़्यादातर सेकेंडरी सोर्सेज ऑफ इंफॉर्मेशन को कंसल्ट करना पड़ता है, और फिर उसको कंसल्ट करें, उसको इस्तेमाल करने में कोई कदगन नहीं, कोई बुराई नहीं है, बशर्ते कि आप उसको इस क्राइटेरिया पे जो सजेशंस दी गई हैं कि उसके एविडेंस को चेक कर लीजिए, उसकी ऑथेंटिसिटी को देख लीजिए, इन चीज़ों को अगर आप असर्टन कर लें तो हम प्राइमरी सोर्स के साथ साथ सेकेंडरी सोर्सेज ऑफ इंफॉर्मेशन को भी Literature Review में इस्तेमाल कर सकते हैं।